नमस्कार दोस्तों, bookseducation यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे हम कक्षा बारहवीं की हिंदी की पुस्तक अंतरा भाग दो से पहला पाठ जयशंकर प्रसाद, इसके देवसेना का गीत, इसके अभ्यास प्रश्न एवं अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न। इनसे पहले वाले वीडियोस में हमने देवसेना का गीत, कवि का परिचय और कार्नेलिया का गीत, इनकी व्याख्या हमने की हुई है। एमसीक्यूज यानी कि दोनों ही कविताओं के एमसीक्यू बहुवैकल्पिक प्रश्न भी हमने अपलोड किए हुए हैं, आप उनको देख सकते हैं। विद्यार्थियों, चर्चा करते हैं आज इनके प्रश्नों पर, क्योंकि बिना प्रश्नों के पाठ को पढ़ना अधूरा होता है। जब तक आपको प्रश्नों के उत्तर समझ में नहीं आए, ये समझ लीजिए कि आप, आपने पाठ पढ़ा ही नहीं। तो प्रश्नों के उत्तर याद होना बहुत ज़रूरी है और उनको समझना बहुत ज़रूरी है कि आप उन उत्तरों को लिखेंगे कैसे। तो आइए हम चर्चा करते हैं। पहला प्रश्न ये अभ्यास में से ही है। अंत, अभ्यास प्रश्नों के बाद में हमने कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न भी बीच में से छांटे हैं जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है और आपके समझने की दृष्टि से भी। तो पहला प्रश्न है, मैंने भ्रमवश जीवन संचित मधुकरियों की भीख लुटाई, पंक्ति का भाव स्पष्ट कीजिए। अब देखो, व्याख्या और संदर्भ प्रसंग ये सब कुछ आपने पढ़ लिया होगा, नहीं पढ़ा है तो आप इसी चैनल पर सर्च करेंगे देवसेना का गीत व्याख्या, तो आपको उसमें सब कुछ मिल जाएगा। बहुत ही अच्छी तरह से सरल शब्दों में हमने इसकी व्याख्या को समझाया है। तो उसकी व्याख्या समझते समझते ही आपको प्रश्नों के उत्तर आसानी से समझ में आ जाएंगे। या फिर भी हम आपको फिर और अच्छी तरह से समझाने की कोशिश कर रहे हैं। इस पंक्ति का भाव क्या है? मधुकरियों का अर्थ होता है पके हुए अन्न की भिक्षा। हमने व्याख्या करते समय भी बताया था कि जो देवसेना है वो अपने जीवन के जो क्रियाकलाप हैं स्कंदगुप्त के प्रति, स्कंदगुप्त के प्रति उनके मन में इच्छाएं थीं, अभिलाषाएं थीं, वो उनसे प्रेम करती थीं, उनको पाना चाहती थीं। वो सब कुछ अपने अंतिम समय में आकर के लुटा देती हैं। कहने का मतलब है कि वो कुछ भी अपने पास नहीं रखती हैं, वो अब स्कंदगुप्त से प्रेम नहीं करना चाहती। तो इस पंक्ति का भाव क्या है? उत्तर है इसका कि इस पंक्ति का भाव यह है कि देवसेना ने अपने यौवन काल में स्कंदगुप्त के प्रति कोमल भावनाएं संचित की थीं, परंतु जब स्कंदगुप्त देवसेना से प्रणय निवेदन करते हैं तो देवसेना ने इनकार कर दिया। देवसेना ने जो भी कुछ भावनाएं संचित की थीं या अभिलाषाएं संचित की थीं, इकट्ठी की थीं, वे सब भीख की भांति लुटा दी। उन सब भावनाओं को भ्रमवश किए हुए कार्यों की श्रेणी में रखती है।
ये इसका उत्तर है। तो कहने का भाव यह है कि देवसेना ने जो कुछ भी अपने जीवन में स्कंदगुप्त के लिए एकत्रित किया था, जो अभिलाषाएं, जो इच्छाएं एकत्रित की थी, वो सब कुछ आज उसने भीख की भांति लुटा दी हैं। अब उसके पास कुछ भी शेष नहीं, अर्थात उसके मन में प्रेम शेष नहीं रह गया है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर दो, कवि ने आशा को बावली क्यों कहा है? अब देखिए, आशा, आशा वही चीज़ है जो हम सब एक उम्मीद लगाए बैठते हैं, या हम किसी काम को जब करते हैं या कोई हमारा मित्र होता है उससे हम उम्मीद करते हैं, तो उसी को हम आशा बोलते हैं। यानी कि एक इच्छा ऐसी है जो भविष्य में होने वाली है। तो कवि ने इसको आशा को बावली क्यों कहा है देवसेना के माध्यम से? कि आशा एक ऐसी चीज़ होती है जो आदमी को भरोसे में रखती है, उसे दिलासा देती रहती है कि हाँ भविष्य में हो सकता है कुछ संभावना ऐसी बनेंगी कि आपको अपना चाहा हुआ मिल जाए। तो यहाँ तो देवसेना को आ, कुछ नहीं मिला, ना तो उसका उसको प्रेम मिला और ना ही वो अपने राज्य को बचा पाई, और उसकी उम्मीदें थीं, जो आशाएं थीं, वो पता नहीं क्या क्या थी। तो इसका उत्तर है कि कवि ने आशा को बावली इसलिए कहा है क्योंकि मनुष्य जीवन में अनेक प्रकार की आशाएं लगाए रहता है कि वह ऐसा करेगा वैसा करेगा, लेकिन बहुत सारी इच्छाएं अधूरी रह जाती हैं। बार बार आशा करने के बाद भी वे पूरी नहीं होती, फिर भी मनुष्य आशा के सहारे जीता रहता है। देवसेना ने भी आशाएं लगाई थीं मगर वे पूरी न हो सकीं। मनुष्य प्रेम में ऐसी आशा कर बैठता है जो उसे बावला बना देती है, चाहे प्रेम प्राप्त हो या ना हो, वह उसी के सहारे मधुर सपने बुनता रहता है। तो जब कोई व्यक्ति प्रेम कर लेता है तो बस अपने ख्यालों में खोए रहता है, उसको बस आशाएं आशाएं लगी रहती हैं, वो उसको प्राप्त करने की न जाने कितनी इच्छाएं व्यक्त करता है, लेकिन कई बार वो जो आशाएं हैं, जो इच्छाएं, वो अधूरी रह जाती हैं और वो उसे बावला बना देती हैं, जैसे कि देवसेना बन चुकी। अगला प्रश्न, मैंने निज दुर्बल पद बल पर होड़ लगाई, इन पंक्तियों में दुर्बल पद बल और हारी होड़ में निहित व्यंजना को स्पष्ट कीजिए। अब देखिए व्यंजना क्या चीज होती है। व्यंजना का मतलब होता है एक ऐसा भाव जो पंक्तियों में साधारण तरीके से नहीं निकल रहा, उसके लिए हमें उसमें और अंदर घुसना पड़ेगा। इसका उत्तर इस प्रकार से है, इस पंक्ति में देवसेना प्रलय से लोहा लेने के बारे में बताती हैं। देवसेना को पता था कि वह शत्रु से कमजोर है और वह उससे हार जाएगी, फिर भी उसने प्रलय से जीत के लिए संघर्ष किया कि वो हो सकता है जीत जाए। उसको पता था कि वो हारेगी क्योंकि वो उतनी मजबूत नहीं है। यहाँ दुर्बल पद बल से आशय स्वयं के कमजोर होने से है और हारी होड़ से आशय पहले से ही परिणाम के बारे में पता था कि उसकी हार निश्चित है। ये तो दोनों का स्वयं का एक शाब्दिक अर्थ जैसा हो गया।
और व्यंजना क्या है? व्यंजना यह है कि देवसेना को जिसके परिणाम के बारे में पता था, फिर भी अपने कमजोर पदों के कदमों के बल पर उस परिस्थिति से होड़ लगाई, संघर्ष किया, परंतु हार नहीं मानी। ये इसका भाव है कि उसने हार नहीं मानी, उसको पता था कि हार होगी, लेकिन फिर भी उसने हार नहीं मानी और उन परिस्थितियों से, कठिन परिस्थितियों से उसने लोहा लिया, संघर्ष किया। अगला प्रश्न, काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। देखिए, काव्य सौंदर्य का प्रश्न आपके लिए परीक्षा में आता है, तो हम यहाँ हर व्याख्या का हमने काव्य सौंदर्य भी वहाँ दिया हुआ है व्याख्या वाले वीडियो में, और यहाँ भी हम जो प्रश्न हम आपके दिए हैं उनका काव्य सौंदर्य आपको समझा रहे हैं। श्रमित स्वप्न की मधुमाया में, गहन विपिन की तरु छाया में, पथिक उनींदी श्रुति में किसने यह विहाग की तान उठाई। ये चार पंक्तियां हैं। इन चारों पंक्तियों का काव्य सौंदर्य स्पष्ट करना है। काव्य सौंदर्य स्पष्ट करने के लिए हम दो पक्षों पर चर्चा करते हैं। पहला होता है भाव पक्ष और दूसरा होता है कला पक्ष। कला पक्ष को हम शिल्प सौंदर्य भी बोलते हैं। भाव पक्ष में हम उसके भाव, उद्देश्य, संदेश, केंद्रीय बिंदु, ये चीज़ें बताते हैं, और कला पक्ष में भाषा, छंद, अलंकार, रस, ये सारी चीज़ें हम बताते हैं। तो भाव सौंदर्य में पहला बिंदु है, कवि ने पथिक के उदाहरण से देवसेना के विरक्त भाव को प्रकट किया है। विरक्त भाव को प्रकट किया है। कहने का मतलब है कि देवसेना उससे प्रेम नहीं करना चाहती, वो देश के लिए समर्पित हो चुकी है, देश सेवा के लिए, इसलिए उसने विरक्त भाव को इसमें प्रकट किया गया है। दूसरा पॉइंट, स्कंदगुप्त के प्रणय निवेदन को विहाग की तान कहा गया है, जिसके कारण देवसेना के मन में वेदना प्रकट होती है। ये इसका भाव सौंदर्य है। अब आते हैं कला सौंदर्य पर। पहला पॉइंट, भाषा खड़ी बोली हिंदी है। दूसरा, तत्सम प्रधान शब्दावली है। भाषा खड़ी बोली हिंदी है, यानी कि हिंदी की यह खड़ी बोली है। तत्सम प्रधान शब्दावली है, तत्सम मतलब इसमें संस्कृत निष्ठ शब्द आए हुए हैं। श्रमित स्वप्न और मधुमाया में, यहाँ देखो श्रमित स्वप्न में सावर्ण की आवृत्ति है और मधुमाया में इसमें म वर्ण की आवृत्ति है, तो इनमें अनुप्रास अलंकार है। करुण रस की अभिव्यक्ति हुई है। देखो इसमें श्रृंगार रस भी है क्योंकि वो प्रेमी और प्रेमिका का प्रसंग है, लेकिन करुण रस भी है क्योंकि वो अपने को छोड़ रही है, उस समय उसको दुख हो रहा है, वेदना हो रही है, दुख हो, एक तरह से तड़प हो रही है। तो यहाँ इस जो ये काव्यांश है, इसमें करुण रस और श्रृंगार रस दोनों का अद्भुत मिश्रण है कि एक तरफ प्रेम भी है, एक तरफ प्रेम का बिछड़ना भी है, एक तरफ अपनों से बिछड़ने के लिए करुण भी है, एक तरफ उसको पाना भी चाहती है। इसमें माधुर्य गुण और गेयता विद्यमान है, यानी कि इसको गाया जा सकता है। अगला है, लौटा लो यह अपनी थाती, मेरी करुणा हा हा खाती, विश्व न संभलेगी यह मुझसे, इससे मन की लाज गंवाई।
इसका भाव सौंदर्य देखेंगे। देवसेना विदाई के समय में वह सब कुछ लुटा देना चाहती है जो उसे संसार से मिला है। दूसरा पॉइंट, वह प्रेम को संसार की धरोहर बताती है। देवसेना प्रेम के कारण अपने मन की लाज भी गंवा देती है। चौथा, देवसेना की निराशा की स्थिति का चित्रण किया गया है। तो इस तरह से आप इसमें दो पॉइंट, तीन पॉइंट, चार पॉइंट इसमें लिख सकते हैं। शिल्प, कला सौंदर्य, शिल्प सौंदर्य। प्रस्तुत काव्यांश में खड़ी बोली हिंदी है। इस कविता में जहां भी आएगा आप उसमें लिखेंगे खड़ी बोली हिंदी है। अब दूसरा इसमें जो अनुप्रास, जैसे चाहे अनुप्रास हो, यमक हो, रूपक हो, कोई सा भी अलंकार है वो आपको बताना पड़ेगा। लौटा लो, इसमें लावर्ण की आवृत्ति है, इसलिए इसमें अनुप्रास अलंकार है। काव्यांश में संगीतात्मकता है, यानी कि इसको गाया जा सकता है, गीत है ये। करुण रस है, माधुर्य गुण है। प्रश्न नंबर पांच, देवसेना की हार या निराशा के क्या कारण हैं? हूणों के द्वारा देवसेना के भाई बंधु वर्मा और उसके परिवार के सभी लोग मार दिए गए। तो देवसेना की जो निराशा थी वो किस कारण से थी? वो इसी कारण से थी कि एक तो जिस स्कंदगुप्त को वो चाहती थी वो उन्हें नहीं मिला, और दूसरा क्या था कि हूणों के आक्रमण में उनके माँ बाप मारे गए, भाई बहन सब मारे गए, पूरा राज्य नष्ट भ्रष्ट हो गया। तो इस वजह से भी वो दुख में थी। तो यहाँ जो कविता के माध्यम से जो समझेंगे कि उसकी हार का जो मुख्य कारण है या निराशा है वो क्या कारण है उसका, तो उसमें दो कारण नजर आते हैं। एक तो उनके परिवार का नष्ट हो जाना, दूसरा स्कंदगुप्त का प्रेम उनको ना मिल पाना। तो देखते हैं कि हूणों के द्वारा देवसेना के भाई बंधु वर्मा और उसके परिवार के सभी लोग मार दिए गए। भाई की मृत्यु के बाद देवसेना राष्ट्र सेवा के लिए लग जाती है। यौवन काल में स्कंदगुप्त को चाहती थी, लेकिन वह भी उसको नहीं मिले, और अब परिवार खत्म होने के बाद भी जब स्कंदगुप्त मिले तो स्वयं के मना करने के कारण स्कंदगुप्त का प्रेम उन्हें नहीं मिल सका। यानी कि स्कंदगुप्त स्वयं आए थे उसके पास कि मैं तुमसे प्रेम करना चाहता हूँ, लेकिन इस देवसेना ने इस समय उनसे मना कर दिया। तो अपने राज्य को भी नहीं बचा पाई, अपने परिवार को भी नहीं बचा पाई और स्कंदगुप्त के प्रेम को भी नहीं पा सकी। इसलिए वह विपरीत परिस्थितियों से संघर्ष करते करते हार जाती है। ना तो वह हूणों के आक्रमण से अपने राज्य को बचा पाती है और ना ही वह स्कंदगुप्त के प्रेम को प्राप्त कर पाती है। इसलिए देवसेना निराश हो जाती है। नंबर छह, ये अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न है, यानी कि जो आपके पाठ के बीच में से लिए गए हैं। देवसेना का परिचय दीजिए। देवसेना कौन है? पाठ को पढ़ने से पहले ही भी आपने आपके टीचर्स ने आपको बता दिया होगा, नहीं तो आप हमारा वीडियो देख लिया होगा, उसमें भी है कि देवसेना जो है मालवा के राजा बंधु वर्मा की बहन है। देवसेना जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित नाटक स्कंदगुप्त की एक प्रमुख पात्र है। वह मालवा के राजा बंधु वर्मा की बहन है और वह स्कंदगुप्त से प्रेम करती थी। ये देवसेना का परिचय है।
सातवां प्रश्न है, जयशंकर प्रसाद की प्रस्तुत पाठ के आधार पर भाषा शैली पर टिप्पणी लिखिए। यानी प्रस्तुत पाठ देवसेना का गीत और कार्नेलिया का गीत, हमें दोनों के आधार पर इनकी भाषा शैली की विशेषताएं बतानी है कि इनकी भाषा शैली कैसी है। तो जयशंकर प्रसाद क्योंकि प्रतिभा के धनी हैं तो उनकी जो रचनाएं हैं उनमें एक प्रखर भाषा नजर आती है, परिष्कृत, शुद्ध। जयशंकर प्रसाद की भाषा शैली परिष्कृत, स्वाभाविक, तत्सम शब्दावली संयुक्त है। छोटे छोटे पदों में गंभीर भाव भर देना और उनमें संगीत लेकर विधान करना उनकी शैली की प्रमुख विशेषताएं हैं। प्रस्तुत गीतों के आधार पर जयशंकर प्रसाद की राष्ट्र प्रेम और देशभक्ति की भावना उभर कर सामने आई है। उनकी इन रचनाओं में तत्सम प्रधान शब्दावली है, श्रृंगार रस है, करुण रस का अद्भुत मिश्रण है, माधुर्य गुण है, शब्द चित्रों की सुंदर योजना है। छायावादी काव्य में प्रकृति चित्रण और श्रृंगार चित्रण दोनों ही अद्भुत हैं। शुद्ध साहित्य खड़ी बोली का प्रयोग किया गया है। उनकी काव्य भाषा कहीं पर सरल और कहीं पर क्लिष्ट हो जाती है। भावानुकूल शब्द चयन एवं प्रभावमयता उनकी भाषा की प्रमुख विशेषता है। ये उनकी भाषा शैली की प्रमुख विशेषताएं हैं, टिप्पणी है। अगला, देवसेना का गीत कविता का प्रतिपाद्य लिखिए अथवा देवसेना का गीत कविता की मूल संवेदना स्पष्ट कीजिए। दोनों में से किसी भी तरह से आ सकता है और इनका उत्तर एक ही तरह का होता है। देवसेना का गीत कविता जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित स्कंदगुप्त नाटक से अवतरित है। देवसेना अपने यौवन काल के आरंभ में स्कंदगुप्त से प्रेम करती थी, परंतु स्कंदगुप्त विजया को चाहते थे। हूणों के आक्रमण के कारण मालवा राज्य छिन्न भिन्न हो गया। देवसेना के परिवार के सदस्य मारे गए, स्कंदगुप्त भी हार गए। काफी लंबे समय के बाद स्कंदगुप्त के द्वारा देवसेना से प्रेम करने का निवेदन किया जाता है, लेकिन देवसेना उससे प्रेम करने के लिए मना कर देती है। इस तरह से वह चाहते हुए भी स्कंदगुप्त को प्रेम नहीं कर पाती। वे अपने जीवन के क्रियाकलापों को भ्रम, ये भ्रम है, भ्रम में भ्रमवश किए गए कार्यों की श्रेणी में रखती है और वह जीवन भर परिस्थितियों से संघर्ष करती है और अंत में हार जाती है। तो ये इस कविता का प्रतिपाद्य है और मूल संवेदना है। यानी प्रतिपाद्य और मूल संवेदना से मतलब है कि उसमें मुख्य रूप से किस बात को चित्रित किया गया है, क्या भाव उसमें प्रदर्शित किया गया है, क्या उसकी इसमें थोड़ी सी हम कथा सहित इसको बताते हैं।
नौवां प्रश्न है, मेरी करुणा हा हा खाती इस उद्गार के आलोक में देवसेना की वेदना को समझाइए। देवसेना की जगह कहती हैं कि मेरी करुणा हा हा खाती, तो ऐसा वो क्यों कहती हैं, उनकी कितनी वेदना है इस पंक्ति में छिपी हुई। गीत के अंत में देवसेना भाव विह्वल होकर विश्व को संबोधित करते हुए कहती है कि तुमने मुझे जो प्रेम रूपी धरोहर दी है उस धरोहर को वापस ले लो। यानी संसार ने उनको जो प्रेम रूपी धरोहर दी है उसको वापस ले लो, वो उसको नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि मेरी करुणा अब हा हा खा रही है, अर्थात उसकी करुणा अब दुखदाई बन गई है, यह अब संभाली नहीं जा रही। इसके कारण अपने मन की लाज को भी गंवा दिया। देवसेना जीवन में मिली हार से निराश होकर दुखी है, चाह कर भी स्कंदगुप्त को प्रेम नहीं कर पाई और जीवन के अंतिम समय में स्कंदगुप्त के प्रेम को अस्वीकार कर देने का दुख वेदना बनकर फूट पड़ा। तो इस तरह से देवसेना वेदना में क्षणों को याद करती हैं और उसका गीत गाती हैं। दसवां, देवसेना ने विहाग की तान किसे कहा और क्यों कहा? विहाग का मतलब होता है आधी रात्रि के समय में गाए जाने वाला गीत। अब देवसेना ने विहाग की तान स्कंदगुप्त द्वारा किए गए प्रणय निवेदन को कहा है, क्योंकि जीवन की अंतिम बेला में देवसेना प्रेम से विरक्त हो गई है और अब वह भिक्षा मांगकर गुजारा करती है और देश सेवा का व्रत ले चुकी है। यौवन के क्रियाकलापों को अब छोड़ चुकी है, अब वह शांत रहना चाहती है। इसलिए ऐसे समय में प्रेम निवेदन उनको आधी रात के समय गाए जाने वाला गीत लगा। आधी रात के समय गीत कष्टप्रद प्रतीत होता है, क्योंकि वो किसी की नींद को, किसी के मधुर सपनों को तोड़ देता है और बेचैनी भर देता है। तो यहाँ भी ऐसा ही होता है, देवसेना के मन में एक अजीब सी स्थिति पैदा हो जाती है कि जब वो प्रेम करना चाहती थी तब उसे मिला नहीं, लेकिन जब वो प्रेम नहीं करना चाहती है तब वो उसको मिल रहा है। तो इस तरह से उसने उसको विहाग की तान कहा। बड़ी दुख देने वाला और एक कष्टप्रद ये विहाग होता है। प्रिय विद्यार्थियों, ग्यारहवां प्रश्न है, आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। सब्सक्राइब के बटन को जरूर दबा दें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। अब देखते हैं हम ग्यारहवें प्रश्न का उत्तर। मधुकरियों शब्द का क्या अर्थ है? इस कविता में यह किस संदर्भ में प्रयुक्त हुआ है? मधुकरियों शब्द का अर्थ है पके हुए अन्न की भिक्षा। इस कविता में यह देवसेना की उन अभिलाषाओं और इच्छाओं के लिए प्रयुक्त हुआ है जो उसने स्कंदगुप्त के प्रति अपने हृदय में संजो कर रखी थी। तो यहाँ जो अर्थ हुआ है, इसका जो प्रयुक्त हुआ है संदर्भ में, वो ये इसको हम यही कहेंगे कि जो अभिलाषाएं हैं और जो इच्छाएं हैं उनके लिए।
अगला प्रश्न, देवसेना का गीत लिखने का कवि का क्या उद्देश्य हो सकता है? अपनी, अपने विचार व्यक्त कीजिए, या देवसेना का गीत में जयशंकर प्रसाद क्या अंतर विचार प्रकट करना चाहते हैं? देखो, ये जो गीत है ये उस समय लिखा गया जब भारत में आज़ादी के आंदोलन चल रहे थे और उस समय सबकी जिम्मेदारी थी कि भारत को आज़ाद कराएं अंग्रेजों की गुलामी से। तो बहुत सारा जो नव युवा वर्ग था वो बिल्कुल सोया हुआ था, तो उनको जगाने के लिए तमाम तरह की लेखक, लेखक रचनाएं कर रहे थे। तो जयशंकर प्रसाद ने भी ऐतिहासिक नाटकों को देश प्रेम और राष्ट्रीयता के भाव में पिरोना शुरू किया। अब यहाँ देखो, इस कविता में भी आपने देखा होगा कि देवसेना प्रेम करने के लिए मना कर देती है और कहती है कि वो राष्ट्र के लिए समर्पित हो चुकी हैं, वो देश सेवा करना चाहती हैं। ये केवल एक गीत का एक अंश था, आप इसका पूरा नाटक पढ़ेंगे तो उसमें आपको सब कुछ मिलेगा। वो अपने देश की सेवा करना चाहती हैं, इसलिए वो प्रेम नहीं करती। तो यहाँ महिलाओं को भी देश प्रेम की तरफ उन्मुख किया है कि महिलाएं जो उस समय पिछड़ रही थीं उन महिलाओं को भी उस आंदोलन में शामिल करना चाहते थे, उन्हें प्रेरणा देना चाहते थे। उत्तर देखेंगे इसका। देवसेना का गीत स्कंदगुप्त नाटक से लिया गया है और यह नाटक लेखक ने उस समय लगा आ, लिखा, ये लिखा है यहाँ, उस समय लिखा जब भारत गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ था। उस समय भारत के नव युवाओं को देश की आज़ादी के आंदोलन के लिए प्रेरित करना लेखकों का मुख्य लक्ष्य था। जयशंकर प्रसाद ने भी इस गीत में नवयुवकों को प्रेम से विरक्त होकर देश सेवा के लिए समर्पित होने के भाव को मुख्य रूप से पिरोया है। देवसेना स्कंदगुप्त के प्रति प्रेम को छोड़कर देश सेवा के लिए समर्पित हो जाती हैं। इसके माध्यम से वह महिलाओं को भी देश की आज़ादी के आंदोलन में सक्रिय करना चाहते थे, आंदोलनों में भाग लेने के लिए प्रेरित करना चाहते थे। तो ये कवि का उद्देश्य था।